जब एक महिला पहली बार अपने पति के घर आती है तो वो जाहिर तौर पर थोड़ा अनकंफर्टेबल महसूस करती है। मुझे लगता है कि इकलौता इंसान जो सही मायने में उस खालीपन को भर सकता है, वो उसकी सास है। ऐश्वर्या और अभिषेक की शादी 20 अप्रैल 2007 को हुई थी। कपल की एक बेटी है आराध्या बच्चन, जो अक्सर ही सोशल मीडिया पर छाई रहती हैं। अभिनेत्री aishwarya rai Bachchan मिस इंडिया और मिस वर्ल्ड जैसे खिताब अपने नाम कर चुकी हैं, तो उनके बारे में जानते हैं पूरी सच्चाई। इसी तरह की और रहस्यमयी जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल True History को आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। ऐश्वर्या पढ़ाई में काफी अच्छी थी। सिम्मी ग्रेवाल के शो में एक्ट्रेस ने कहा था कि वह मेडिकल कर रही थी। इतना ही नहीं, वह आगे यह भी कहती है कि उनका फेवरेट सब्जेक्ट जूलॉजी हुआ करता था। वह फिल्मों में काम करने से पहले मेडिकल फील्ड में करियर बनाने का प्लान कर रही थी। हालांकि मॉडलिंग की करियर की शुरुआत के बाद उन्हें पढ़ाई करने का समय नहीं मिला, जिसके बाद एक्ट्रेस को एक के बाद एक फिल्मों में काम करने का मौका मिलने लगा। बता दें कि वह फिल्मों में आने से पहले एक सक्सेसफुल मॉडल रह चुकी है। ऐश्वर्या अभी भले फिल्मों से दूर है, लेकिन वह हमेशा लाइमलाइट में बनी रहती है। आज हम बात करेंगे ऐश्वर्या राय के उन काले राज्यों के बारे में, जिसके बारे में शायद आप नहीं जानते होंगे। आज भले ही वह बच्चन परिवार की बहू हो, लेकिन इनके ऐसे राज है, काली सच्चाइयां हैं, जिसको सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। ऐश्वर्या ने साल एक हज़ार नौ सौ इक्यानवे में इंटरनेशनल सुपर मॉडल कॉन्टेस्ट जीता ही था, जिसके बाद ऐश्वर्या आमिर खान और महिमा चौधरी के साथ पेप्सी की एक एड में नजर आई थी। सन एक हज़ार नौ सौ चौरानवे में ऐश्वर्या ने मिस इंडिया प्रोजेक्ट में हिस्सा लिया, जहां पर दूसरे स्थान पर रही थी, क्योंकि पहले नंबर पर सुष्मिता सेन थी। इसके बाद ऐश्वर्या सुष्मिता सेन से काफी ज्यादा जलन महसूस करने लगी। उन्हें बर्दाश्त नहीं हो रहा था कि वह भारत में मिस इंडिया में दूसरे नंबर पर आए। फिर इसी के बाद ऐश्वर्या मिस वर्ल्ड की तैयारी में जुट गई, जो कि साल उन्नीस सौ चौरानवे में ही आयोजित हुआ। आखिर ऐश्वर्या ने मिस वर्ल्ड का खिताब जीत ही लिया साल उन्नीस सौ सत्तानवे में, जो कि तेलुगु फिल्म हीरोवर थी, जिसे मणिरत्नम ने निर्देशित किया था। इसके बाद bollywood में भी एक फिल्म इसी साल में मिल गई जो थी और प्यार हो गया, जिसमें लीड रोल में थे बॉबी देओल और ऐश्वर्या राय। पहली हिंदी फिल्म ऐश्वर्या राय की फ्लॉप साबित हुई, लेकिन ऐश्वर्या की इन्हीं फ्लॉप फिल्मों से फिल्में मिलना शुरू हो गई। कहा जाता है कि ऐश्वर्या ने हेमंत त्रिवेदी के साथ भी इश्क लड़ाया था। ऐश्वर्या ने जो गाउन पहनकर मिस वर्ल्ड का खिताब जीता था, उसे हेमंत ने ही तैयार किया था।
इसलिए ऐश्वर्या ने उनके साथ बहुत मजे किए थे। उसके बाद भी उन्हें फिल्मों में लेने के लिए कोई भी तैयार नहीं था, जिसके कारण खिताब मिलने से दो से तीन सालों तक ऐश्वर्या मॉडलिंग में ही अपनी रोजी रोटी कमाती रही। मॉडलिंग के दिनों में ऐश्वर्या का दिल राजीव मूलचंदानी पर आया था। कहा जाता है कि जब ऐश्वर्या अपने करियर की शुरुआत कर रही थी तब उन्होंने राजीव को डेट किया था। राजीव अपने जमाने के जाने माने मॉडल रह चुके हैं। दोनों का यह रिश्ता ज्यादा वक्त तक नहीं चला और दोनों जल्द ही अलग हो गए थे। और जब ऐश्वर्या पर डायरेक्टर्स की नजर पड़ी तब जाकर उन्हें फिल्मों में पहला ब्रेक मिला। लेकिन उन्नीस सौ अट्ठानवे में ऐश्वर्या की किस्मत मानो खुल सी गई। उनकी इतनी सारी फ्लॉप फिल्मों के बाद एक और पहली फिल्म हिट हुई और वह थी जीन्स, और bollywood में सफलता मिली। साल उन्नीस सौ निन्यानवे में आई फिल्म हम दिल दे चुके सनम से, जो कि अजय देवगन और salman khan के साथ थी, हम दिल दे चुके सनम फिल्म ऐश्वर्या के जीवन में कई मायनों में टर्निंग पॉइंट साबित हुई। एक तो इस फिल्म ने ऐश्वर्या को bollywood में स्थापित कर दिया था और दूसरी ओर अहम बात जो थी वह यह थी कि इसी फिल्म के दौरान salman khan और ऐश्वर्या की प्रेम कहानी शुरू हुई थी। साल उन्नीस सौ निन्यानवे में ही ऐश्वर्या की एक और फिल्म आती है ताल, जो कि सुभाष घई की मूवी थी। इस फिल्म के बाद मीडिया में काफी बातें चलने लगी थीं और उसका कारण एक तो सुभाष घई और ऐश्वर्या की अतरंगी फोटोज मीडिया में आने लगी थी और मीडिया रिपोर्टर्स के अनुसार यह बातें भी फैलने लगी थीं कि ऐश्वर्या ने फिल्म ताल के लिए सुभाष घई के साथ कंप्रोमाइज किया है। लेकिन यह बातें जितनी तेजी से उठी उतनी ही तेजी से दब गई, क्योंकि इसका कारण था salman khan, ऐश्वर्या और salman khan की प्रेम कहानी के एक साल बाद ही इन दोनों के बीच में लड़ाई झगड़े की खबरें आने लगी थीं। उसके बाद फाइनली दो हज़ार दो में salman khan और aishwarya rai का ब्रेकअप हो जाता है। जितनी खबरों में इनकी प्रेम कहानी नहीं थी, उससे कई ज्यादा सुर्खियों में इन दोनों का ब्रेकअप रहा। दरअसल ऐश्वर्या ने उन दिनों मीडिया में बयान दिया था कि salman khan ने उन्हें फिजिकल, इमोशनली और मेंटली हरास किया है। उस समय ऐश्वर्या के चेहरे पर कई बार चोट के निशान भी देखे गए थे और उसका कारण क्या था आप समझ सकते हैं। ऐश्वर्या ने salman khan को समझने में चार साल का समय लिया और अंत में ब्रेकअप कर लिया। साल दो हज़ार पाँच में ऐश्वर्या और अभिषेक के रिश्ते के बारे में किसी को नहीं पता था। तभी अमिताभ के साथ ऐश्वर्या ने एक गाना किया था कजरारे, जिसमें अभिषेक बच्चन भी साथ में थे, यानी दोनों बाप बेटे, और उन दोनों के बीच में थी aishwarya rai. इस दौरान यह अफवाह भी काफी जोरों पर थी कि ऐश्वर्या के लिए अमिताभ ने पूरा एक फ्लोर बुक करवा दिया है। पूरे फ्लोर को बुक करवाने के पीछे की क्या सच्चाई है, इसके बारे में काफी मीडिया में चर्चा हुई थी। वैसे ऐश्वर्या का बड़े घर की बहू बना भी कोई इत्तेफाक नहीं है। दरअसल salman khan के कारण ऐश्वर्या का कैरियर पूरी तरह बर्बाद के कगार पर पहुंच गया था। उन्हें किसी बड़े कलाकार का साथ चाहिए था ऊपर उठने के लिए, और उसके लिए ऐश्वर्या राय अपना नाम किसी बड़े घराने से जोड़ना चाहती थी ताकि अपना जो भविष्य है उसको वह सिक्योर कर सके। साल 2007 में ऐश्वर्या ने अभिषेक से शादी कर ली और अभिषेक समेत पूरे घर को अपने कंट्रोल में करने लग गई। अभिषेक जब भी कोई मूवी या फिर वेब सीरीज में काम करते हैं तो उनके कॉन्ट्रैक्ट में एक ऐसा क्लोज होता था जिसमें यह मेंशन होता था कि वह स्क्रीन पर किसी भी हीरोइन के साथ किसी भी प्रकार के इंटीमेट सीन नहीं देंगे, और यह जो क्लोज है इसे ऐश्वर्या ने अपनी शादी के बाद कॉन्ट्रैक्ट में ऐड करवाया है। इस कारण भी अभिषेक बच्चन को बहुत से डायरेक्ट अपने फिल्म में कास्ट नहीं करते हैं। अगर ऐश्वर्या की फिल्मी करियर की बात की जाए तो ऐश्वर्या ने धूम टू में जमकर ऋतिक रोशन के साथ किसिंग सीन्स दिए थे, जबकि वह धूम टू के दौरान अभिषेक बच्चन के साथ में रिलेशन में थी, क्योंकि यह फिल्म साल 2006 में आई थी। धूम टू ऋतिक रोशन के साथ में किसिंग सीन्स को लेकर भी काफी ज्यादा बवंडर खड़ा हुआ था और वह बवंडर खड़ा करने वाली थी अभिषेक बच्चन की फैमिली। यह भी कहा जाता है कि अभिषेक की फैमिली ने इस सीन को हटवाने के लिए यशराज बैनर से संपर्क भी किया था। ऐसे ही बवंडर हुआ था ए दिले मुश्किल के दौरान ऐश्वर्या ने अपने 10 साल छोटे रणबीर कपूर के साथ इंटीमेट सीन्स दिए थे, वह भी एक सात साल की बच्ची के होते हुए। इस सीन को लेकर भी बच्चन परिवार ने काफी तांडव किया था, लेकिन बताया जाता है कि इस सीन के दौरान खुद ऐश्वर्या ने अपनी रजामंदी दी थी कि वह फिर से फिल्मों में वापस आना चाहती है और हर तरह के रोल करना चाहती है, फिर चाहे उसके साथ असलियत में ही वह सब क्यों ना हो रहा हो, लेकिन जिस फिल्म में वह काम करेगी वह हर हाल में वह फिल्म हिट होनी चाहिए, क्योंकि ऐश्वर्या जो शादी के बाद bollywood की दुनिया से गायब हो चुकी थी, अब खुद को लीड रोल में जमाना चाहती थी। इसके लिए वह ताल मूवी की तरफ कुछ भी करने को तैयार थी। रणबीर कपूर के साथ में जिस तरह से aishwarya rai बच्चन ने सीन्स दिए थे, वह भी अभिषेक बच्चन को बिना बताए उस समय बच्चन परिवार में काफी टहलका मच गया था। उस समय मीडिया में खबरें चली थीं कि अभिषेक बच्चन ऐश्वर्या राय से तलाक लेने वाले हैं, लेकिन धीरे-धीरे जो मामला था पूरी तरह से शांत हो गया। वैसे दोस्तों, ए दिल ए मुश्किल फिल्म के दौरान बच्चन परिवार ने अपनी पावर का इस्तेमाल करके करण जौहर से सीन्स को हटाने के लिए कहा था, लेकिन करण जौहर ने यह बात ऐश्वर्या को बता दी, जिसके बाद ऐश्वर्या ने बच्चन परिवार को काफी लताड़ा था। इधर ऐश्वर्या के समर्थन से करण जौहर ने फिल्म के इंटीमेट सीन्स को किसी भी हाल में डिलीट नहीं किया। खैर, आपका क्या कहना है नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करेगा, शेयर करेगा ज्यादा से ज्यादा लोगों तक, और ऐसे ही और भी रोचक जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।